चिंता एक ऐसी बीमारी है जो आपके मन के सारी खुशियों को खा जाती है। बहुत ज़्यादा चिंता करने वाले इंसान आपको कभी खुश नहीं दिखेगा।
चिंता में डूबे इंसानों को किसी भी बात से सुखी नहीं मिलती। एक ही बात को लेकर लगातार सोचते ही रहेंगे, सोचते ही रहेंगे। ऐसे लोग हमेशा मायूसी और दुख की ऊर्जा से घिरे रहते हैं। चाहे कोई खुशी का मौका हो, कोई उत्सव हो, कोई त्यौहार हो,
कोई चीज़ ऐसे लोगों को सुखी नहीं दे पाती। ऐसे लोगों को लगता है सारी जिम्मेदारी हमारे कंधों पे है, हम ध्यान न रखें तो सब कुछ बिगड़ जाएगा, पर यह सच नहीं है। कई बार सिर्फ आपकी चिंता करने से बनते हुए बात भी बिगड़ जाते हैं। परिवार में एक इंसान चिंता करता हो, प्रभाव पूरे परिवार पर पड़ता है। सारे घर में वही एनर्जी फैलने लगती है। ऐसे घर में कोई सुख नहीं रह पाता।
फिर ऐसे लोगों को धीरे धीरे ऐसी आदत बन जाती है कि वो हर छोटे से छोटे बातों से टेंशन में आ जाते हैं। और जो इंसान इतना ज़्यादा चिंतित करता है, फिर उसे गुस्सा, चिड़चिड़ापन, अशांति, बेचैनी, देर रात को नींद आना, सारी बीमारियां लग जाती हैं।
एक सच कहूँ आपसे, शायद आपको कड़वा लगे या हो सकता है आप ना मानो, जितनी ज़्यादा आप चिंता करते हो ना, वास्तविक में ऐसा कुछ नहीं है जिसका चिंता किया जाए। कई लोग कहते हैं आप क्या जानते हो मेरे लाइफ के बारे में। लाइफ कैसी भी हो, पर अगर आप समाधान नहीं निकाल पाते परेशानियों का, इसका मतलब आप खुद परेशानी हो। If you can't solve the problem, you are the problem.
ऐसे कोई चिंता नहीं जिसे करने से आपको खुशी मिल जाएगी या आपके घर या मन में आपको शांति आ जाएगी। चिंता एक ऐसी जहर है, वो आपका कल अच्छा कभी नहीं बनाएगी, पर वो आपकी आज की खुशी आज ही बर्बाद कर देगी। वास्तव में चिंता क्या है? ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए, ऐसा क्यों नहीं हो रहा, वैसा क्यों नहीं हो रहा, इसका सीधा सा मतलब है चिंता आप उस बात का करते हो जो आपके कंट्रोल में नहीं है। जब जो आपके कंट्रोल में नहीं है उसके बारे में सोच सोच कर आप कौन सा स्वर्ग खड़ा कर लेंगे। चिंता से दूर रहना चाहते हो तो आप ये 5 बातें जरूर करना। पहला, सबसे पहले क्या होगा उसके बारे में सोचकर आप आज खराब करना छोड़ दो। कल क्या होगा किसी को नहीं पता, पर आज से इस पल में आप क्या कर सकते हो आपके हाथों में है। उत्सव और खुशी के लिए किसी दिन का इंतजार मत करो, अपने आज को ही उत्सव बना लो। अपने आज में ही खुश रहना सीखो।
जो बातें आपके मेंटल हेल्थ के लिए अच्छी नहीं उसे भूलना और let go करना सीखो। हर बात में बहुत ज़्यादा दिमाग मत लगाया करो, चीज़ों को let go करना सीखो। बहुत परवाह कर ली आपने, अब थोड़ा लापरवाह होना सीख लो। आप ऐसा कर लोगे मानो मन से सारा बोझ ही उतर गया है।
ये इच्छा बिल्कुल छोड़ दो कि लोग और परिस्थिति आपके हिसाब से चले। परिस्थिति और लोग दुनिया के कभी किसी के हिसाब से नहीं चलते। जब किसी पे आपका इतना कंट्रोल नहीं है, इतना क्यों मरते हो? फालतू बात सोच सोच के आप अशांति खुद खरीद लेते हो। ये सोचना छोड़ दो कि लोग और परिस्थिति कैसे होनी चाहिए, बल्कि ये सोचना कि आपकी हर हाल में कैसे मस्त करना चाहिए। हर बात के लिए अपने आप को जिम्मेदार बनाना छोड़ दे। ये मत सोचिए कि सब आपको करना पड़ता है, सब आपको देखना पड़ता है। एक कड़वा सच जान लो, हमसे पहले भी ये सब चलता था, हमारे बाद भी चलेगा। यहाँ हर इंसान अपना रोल प्ले कर रहा है, जो ज़्यादा सीरियस होने की ज़रूरत नहीं है। कोई कुछ करे करे या ना करे, आप अपने मन को भारी मत करें। प्रॉब्लम हर किसी के ज़िंदगी में है, हर किसी के फैमिली में। आप कोई पहले इंसान नहीं है, सबका यही रोना है। अरे मस्त रहो, स्वस्थ रहो, अपने कोई ठेका ले नहीं रखा सब ठीक करने का। आप खुद को खुश और ठीक रखना बहुत हो गया। आप बातों को मन में ना रखें। कई बार लोग अपनी बात कह नहीं पाते और अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं, अंदर ही अंदर पीते रहते हैं। उनकी वजह से वो कभी खुश नहीं रह पाते, उनके अंदर की सारी खुशियाँ खो जाती है। आप अपना डर को बाहर निकालें और बातों को कहना सीखें। ये सोचना छोड़ दें कि उनको बुरा लगेगा, रिश्ते में प्रॉब्लम आएगी। डरो मत, चिंता मत करो, बस जो बातें आपके अंदर ही अंदर आपको खाए जा रही है उसे कहने का हिम्मत रखो। रिश्ते निभाने के चक्कर में आप खुद को खो देंगे। आपके डर से वजह से आपकी ज़िंदगी और जो आपके अपने हैं उनकी सबकी ज़िंदगी खुशी ख़त्म हो गई है। सही को सही कहने से, गलत को गलत कहने से, कोई रूठ रहा है तो रूठने दो, कोई रिश्ता टूट रहा है तो टूटने दो, पर अपने अंदर ही अंदर बातों को रखकर अपनी ज़िंदगी ख़राब मत करो। एक बात कहूँ, ज़िंदगी जीना बहुत आसान है, पर क्या है ना, हम ज़िंदगी जीना भूल गए हैं।
किसी भी एंगल से हमें देखकर लगता है कि हम जी रहे हैं, ऐसा लगता है कि वह ज़िंदगी काट रहे हैं, मर नहीं रहे, बस इसलिए जी रहे हैं।
ज़िंदगी तो वैसे भी ख़त्म हो जानी है, फिर क्यों इतना भारी होकर जीना। ज़िंदगी को काटो मत, इसे एक एक पल जीना सीखो। आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है बस ये है कि आप बस खुद को खुश रखें। ज़िंदगी के हर पल को
एक त्यौहार की तरह जिए। ये ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, इसे यूं ही फालतू की चिंताओं में मत गंवा देना। इसलिए आप हमेशा खुश रहो, अपने परिवार और अपने बच्चों को खुश रखो और चिंताओं को अपनी ज़िंदगी के से दूर रखो।
हेलो दोस्त, उम्मीद करता हूँ कि आप सबको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you for watching.